कि अब 2000 के नोटों की जरूरत पूरी हो गई। जब 2000 के नए नोटों को जारी किया गया तो काले धन पे प्रहार, नए नोट को वापस लिया जा रहा है तो काले धन पे प्रहार। आखिर ये कैसे संभव है? इस नोटबंदी से ना तो भ्रष्टाचार पे रोक लगी है, न कि काले धन की वापसी हुई है, जैसा कि बाबा रामदेव ने बताया था। एक बार फिर से 2000 के नए नोटों को बंद कर दिया गया है, यानी 6 साल बाद देश को ये दूसरी नोटबंदी देखने को मिल रही है। याद कीजिए 8 नवंबर 2016 की वो रात, जब प्रधानमंत्री रात को 8 बजे टीवी पे आकर ये घोषणा करते हैं 500 और 1000 के नोट रात 12 बजे के बाद चलन से बाहर हो जाएगा। इसके बदले RBI 200, 500 और 2000 रुपए के नए नोट को जारी करेगा।
आज मध्यरात्रि यानी 8 नवंबर 2016 की रात्रि को 12 बजे से वर्तमान में जारी 500 रुपए और 1000 रुपए के करेंसी नोट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे, यानी ये मुद्राएं कानूनन अमान्य होगी।
इसके बाद फिर क्या था, अगले दिन यानी 9 नवंबर 2016 को बैंकों के सामने सुबह से ही लंबी लंबी लाइनें लगनी शुरू हो गई। ऐसा लग रहा था मानो पूरा भारत उतरकर बैंकों के सामने लाइन में खड़ी हो गई है। ऐसे सिचुएशन में बैंक के एम्प्लॉय को रात को जग जग कर काम करना पड़ रहा था। एटीएम के सामने काफी लंबी लंबी लाइनें भी लगने लगी थी, जैसे मानो कोई अफरा तफरी मची हो। दूसरी तरफ बीजेपी के लीडर्स इस नोटबंदी को भ्रष्टाचार पे प्रहार, काले धन की वापसी और आतंकवाद की कमर तोड़ने जैसी बातें कर रहे थे। लेकिन नोटबंदी के लगभग 6 साल बाद एक बार फिर से 2000 के नए नोटों को बंद कर दिया गया है। RBI ने घोषणा करी है कि अब 2000 के नोटों की जरूरत पूरी हो गई। ग्राहक अब इस 2000 के नोट को 23 मई से लेकर 30 सितंबर के बीच किसी भी बैंकों में जमा कर सकते हैं। एक बार फिर से इस 2000 के नए नोट के बंद होने के बाद बीजेपी लीडर्स के तरफ से बयान आने शुरू हो गए हैं, लेकिन उनके बयानों में कोई बदलाव नहीं है। वही 2016 वाले बयानों को वो दोहराते नजर आ रहे हैं कि इस 2000 के नोट के बंद हो जाने से लोगों के पास जो काला धन है वो वापस चला आएगा। लेकिन ये बात कुछ समझ से परे है। ये वही बात हो गई कि टेल भी मेरा और हेड भी मेरा, यानी जब 2000 के नए नोटों को जारी किया गया तो काले धन पे प्रहार, और जब 2000 के नए नोट को वापस लिया जा रहा है तो काले धन पे प्रहार। आखिर ये कैसे संभव है? लेकिन एक बात तो क्लियर है कि इस नोटबंदी से ना तो भ्रष्टाचार पे रोक लगी है, न कि काले धन की वापसी हुई है, जैसा कि बाबा रामदेव ने बताया था। और रही बात आतंकवाद की कमर तोड़ने की, तो आप देख सकते हैं कि नोटबंदी के बाद देश में कितने आतंकवादी हमले हुए हैं। ये SATP की रिपोर्ट है, जिसे देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या वाकई आतंकवाद खत्म हुआ है या पहले के जैसा बना हुआ है। 2016 में नोटबंदी के समय जो फायदे बताए गए थे वो 6 सालों बाद उसमें कुछ खास फर्क नजर नहीं आ रहा, और अभी जो 2000 के नए नोटों को बंद कर दी गई है उसके भी फायदे बताए जा रहे हैं। अब ये तो भविष्य में ही पता चलेगा कि क्या वाकई इस 2000 के नए नोटों के बंद करने से काले धन पे प्रहार होगा या नहीं। नोटबंदी के 6 साल बीत जाने के बाद एक बात तो क्लियर है, इससे फायदा हुआ हो या नहीं, लेकिन नुकसान जरूर हुआ है। नोटबंदी के बाद बैंकों और एटीएमों में लाइन लगने की वजह से 105 लोगों की मौत हुई।
CMIE के अकॉर्डिंग नोटबंदी छोटे बिजनेस को काफी बुरी तरीके से अफेक्ट करी। नोटबंदी से 15 लाख से भी ज्यादा लोगों की रोजगारें चली गई और इसके साथ साथ देश की जीडीपी में भी काफी गिरावट देखने को मिली। ये है 2000 के नए नोटों के बंद किए जाने के बाद विपक्ष के नेताओं का बयान। वैसे आपको क्या लगता है, सच में इस बार 2000 के नए नोटों के बंद कर देने से काला धन क्या वापस आएगा? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करें।